क्यों फिर सुर्खियों में हैं बरेली के मौलाना तौकिर रजा क्या मौलाना हुए योगी मुरी क्यों नरम पड़े मौलाना के तेवर क्या है इस तारीफ के पीछे करार बुल्डोजर हम चाहते हैं कि हमारे यहां चला दो तूटेगा तभी नया बनेगा हमारा पुराना घर हो गया है तूट जाए गा तौन्या बना लेंगे अल्ला इंतिज़न करा देगा हम डरने वाले लोग नहीं है और ना हम नरेंदर मौदी की या केंदरसारकार की मुखालत कर रहे हमें अल्लाने जुमान अता की है और इसनी समझ अता की है कि जो सही है उसको सही को जो गलत है उसको गलत को तो गलत को गलत कहना हमारी जिम्मेदारी है तो जो सही है उसको सही कहना भी हमारी जिम्मेदारी है योगी ने पिछले दिनों जो काम मेरी नजर में आए जैसे उत्तर परदेश चलाने के लिए उत्तर परदेश में आग लगा के लिए कुछ हिंदू टोपी लगा कर मस्जित की बेहुरमती करने गए योगी चाहते हैं तो मामले को दबा सकते थे लेकिन उन्हों ने खोल दिया और उन लोगों को कैफरे किरदार तक पहचा है जेल में बेच दिया उनका उनका उनकी साधिश को नाकाम किया इस किसम के कई आई वाकियात हैं तो यह काम अगर नरेदर मोदी को योगी सरकार से रेंडा लेनी चाहिए कर राजधर्म कैसे निभाया जाता है सब का साथ सब का विकास की बात नरेदर मोदी करते हैं लेकन अपने प्रदेश की बेहतरी का काम जो कर रहा है मैं उसकी तारीफ करूंगा य और बात है कि मेरे योगी आज इसे नासे इखिलाफास हैं तो सुना आपने किस तरह मौलाना तौकिर रजा के बोलने का लहजा बदर गया और वो कैसे योगी की तारीफ किये बिना खुद को रोक नहीं पाएं तभी तो मुखालफत करते करते ये तक कह बैठे कि योगी जैसा कोई नहीं और बोलते बोलते ये तक कह दिया कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोजी जी आप भी योगी जी से प्रेणना लीजिए कि हुकूमत कैसे करते हैं याद कीजिए ये वही मौलाना है जिन्होंने बरेवी के इसलामिय मैदान से शोगी सरकार के खिलाफ विरोत की आवाज को बुलंद किया था मगर अब शोगी की शान में उनके कसीदे पड़ना तो क्या कहानी में कोई ट्विस्ट आ गया बुल्डोजर हम चाहते हैं कि हमारे यहां चला दो तूटेगा तभी नया बनेगा हमारा पुराना घर हो गया है तूट जाएगा तो नया बना लेंगे अल्ला इंसिजान करा देगा हम डरने वाले लोग नहीं हैं और ना हम नरेंदर मोदी की या केंदर सारकार की मुखलफ़त कर रहे हैं हमें अल्ला ने जुमान अता की है और इसनी समझ अता की है कि जो सही है उसको सही कहो जो गलत है उसको गलत कहो तो गलत कहना हमारी जिम्मेदारी है तो जो सही है उसको सही कहना भी हमारी जिम्मेदारी है योगी ने पिछले दिनों जो काम मेरी नजर में आए जैसे उत्तर परदेश चलाने के लिए उत्तर परदेश में आग लगाने के लिए कुछ हिंदू टोपी लगाकर मस्जिस की बेहुरमत ही करने गए योगी चाहते हैं तो मामले को दबा सकते थे लेकिन उन्हों ने खोल दिया और उन लोगों को कैफरे किरदार तक पहचा है जेल में बेट दिया उनका उनकी साधिश को नाकाम किया इस किसम के कई वाकियात है तो लेकिन ऐसी वाकिया ने काम अगर नरेंदर मोधी को योगी सरकार से बिरेना लेनी चाहिए कि राजधर्म कैसे निभाया जाता है सबका साथ सबका विकास की बाद नरेंदर मोधी करते है लेकिन अपने पिरदेश की बेहतरी का काम जो कर रहा है मैं उसकी तारीफ करूंगा यह और बात है कि मेरे योगी आज जिसनाच से इक्तिलाफात है रवीवार का दिन था बरेली में धारा 144 लागू थी उसके बावजूद भी इस मैदान में लोगों का हुजूम देखने को मिला था इस कारिक्रम में पुलिस ने लाउट स्पीकर की इजादत नहीं दी थी लेकिन फिर भी आवाजे गूंज रही थी योगी और मोधी के खिलाफ नारे लग रहे थे वैसे इसमें कोई दोराय नहीं कि पूर भाजपा नेता नुपूर शर्मा पर विवादित बयान ने पूरे देश को नफरत की आग में जोग दिया मगर ये चिंगारी जैसे ही यूपी की सरहदों तक पहुची तो योगी और बाबा का बुल्डोजर दोनों हरकत में आ गए कानपूर के माते पर कलंक लगाने वाले उपदर्वियों के पोस्टर चस्पा हुए और फिर प्रियाग राज में जावित के खर पर बुल्डोजर घरश्ता दिखा शानी जिसने कानून को तोड़ा उसकी शामत आई लगता है मौलाना सहाब को भी यही बात समझ में आ गई कि यह योगी का राज है जहां बवाल की कोई जगा नहीं विरो रिपोर्ट न्यूजवल इंडिया